श्रवण कुमार की कहानियां आपने सुनी होंगी, किस तरह अपने अंधे माँ बाप को बहंगी में बिठा करके वो जा रहे थे सरयू के किनारे, वह जहां पर उनको बाण लगा था। आज Ram Mandir बन रहा है और रामलला अपने भव्य मंदिर में विराजमान हो चुके हैं। तो एक और कहानी अयोध्या में इस तरह देखने को मिली है। फिर आप देखिए आप दृश्य, ये बहंगी है, इसमें एक तरफ माता है और दूसरी तरफ पिता, और उनको बीच में उठाए हुए उनके बेटे हैं। ये ये बिहार के रहने वाले हैं ये पूरा परिवार, और लेकिन ड्यूटी यानी कि नौकरी करते हैं तेलंगाना में। तेलंगाना से ये अपने साधन से आए, यानी ट्रेन से आए। इनके माँ बाप अयोध्या आए और एक श्रवण मंदिर है जिसको अंधा अंधी का मंदिर कहा जाता है, वहां पे रुके और वहां से जो है इस तरह से बहंगी से लेकर के अयोध्या दर्शन के लिए जा रहे हैं। ये बताइए, एक दिन में कितना सफर, कितना मुश्किल?
आठ किलोमीटर दस किलोमीटर तक एक दिन में चले जाते हैं, लेकिन दिन भर में पता नहीं चलता है। भगवान का नाम लिए तो कुछ भी पता नहीं चलता है, लेकिन सुबह उठते हैं तो थोड़ा पाँव हाथ दर्द करता है, चलने टाइम सब खत्म हो जाता है।
ये बताइए कि जब आप ये ऐसा विचार कैसे मन में आया आपके कि असमर्थ माता पिता को Ram Mandir दर्शन कराया जाए?
हम तेलंगाना में काम करते हैं, मतलब उधर एक बालाजी का मंदिर है, वहाँ पे स्टेचू श्री अथी, स्टेचू बना हुआ है श्रवण कुमार का। वहाँ एक दिन अख्यास आया कि आज श्रवण कुमार का फिल्म देखेंगे। फिल्म देखने के बाद देखा कि बरौना बाजार में वो बर के नीचे छोड़ गया था, लेकिन वो जा रहा था कहाँ, तो मैं गूगल से सर्च किया तो देखा कि सरयू तट पे जा रहा था। सरयू तट पे जाते जाते लेकिन वो नहीं जा सका, उसी बरौना बाजार में छोड़ करके पानी के लिए गया, उसको तो दशरथ ने बांध लगाया, खत्म हो गया था। लेकिन दशरथ जी बुलाने को गया था, लेकिन राजमहल नहीं आया। इसलिए मैं कोशिश किया, मैं प्रेरणा लिया कि यदि श्रवण कुमार तो नहीं बन सकता हूँ, लेकिन उसके पद कमल चरणों से आशीर्वाद दिए तो मैं उसका कर्तव्य निभा करके कोशिश करूंगा कि सरयू घाट तक पहुंचा सकता हूं।
ये इनकी माँ है, जरा इनको भी आप देख लीजिए किस तरह से ये वो हैं, चलने फिरने में बहुत असमर्थ हैं। तो क्या लगता है आप दर्शन कर रही हैं इस उम्र में?
हमको बहुत रुचि लगता है कि मेरा बेटा आधा उम्र में लेकर जा लेकर जा रहे हैं सरयुग नदी राम भगवान को दरबार।
तो ये इनकी माँ है, इनके अपने उद्गार हैं, ये इनके पिताजी हैं। हाथ में देखेंगे तो आप राम लक्ष्मण और ये देखेंगे सीता जी और हनुमान जी सबकी तस्वीर लिए बैठे हुए हैं। क्या लगता है?
हम लोग को बहुत सुंदर लगता है। कब हम पहुँचे Ram Mandir बाबा के अखबार में। ये राम लक्ष्मण जो है ना, लेकर के चल दिया है, कब पहुंचेगा वहाँ पता नहीं राम के पास सीता।
आप रो क्यों रहे हैं?
रो रहे हैं, हम लोग को बहुत तकलीफ है। ये बाबा छाड़ता नहीं है, तब तो ये बच्चे को दुख है।
कमाते हो वृद्धि नहीं देते हो। बाबा वृद्धि देखा तो तब ना, नहीं तो ये पुर सकता ये उठा करके लेके जाने में।
ये पिता को ये दुख है कि अगर समृद्धि होती तो शायद इस तरह की नौबत ना आती कि बेटा इस तरह लेके जाता। अब कुछ ऐसे ये लोग रुक चलते हैं यहाँ से, रास्ते में जहाँ भी मंदिर मिल जाता है वहीं ठहर जाते हैं। कुछ ऐसे लोग होते हैं जो रहने खाने की व्यवस्था कर देते हैं और एक दिन में आठ से दस किलोमीटर चलने के बाद वहीं विश्राम करते हैं रात में और फिर निकल जाते हैं। आपने इनको आसरा दिया रात में?
जी, जी। ये रास्ते से में जा रहे थे तो हमें नज़र आए, तो हमने सोचा कि चलिए यहाँ ठंडी में रहने की इनकी कोई व्यवस्था नहीं है, तो अपने श्री बालाजी संस्थान ट्रस्ट मंदिर है हमारा। ये हाईवे से और परिक्रमा मार्ग चौदह कोसी परिक्रमा मार्ग के जस्ट बगल ही हमारा मंदिर है। तो रात में हमारे यहाँ रुके थे, उनको रहने की सारी व्यवस्था की गई है, खाने पीने की सारी व्यवस्था की गई है। इससे हमें बहुत खुशी है।
इस तरह की भी लोग हैं जो इनको मदद कर रहे हैं और अयोध्या पहुंचने में, रात में विश्राम करने में, रहने में, ठंडक का मौसम है।
Astro Tak ऐप पर आपको मिलेगा भविष्य से जुड़े हर सवाल का जवाब। डाउनलोड कीजिए Astro Tak ऐप और चुटकी में जुड़िए इंडिया के बेस्ट एस्ट्रोलॉजर से।